ओम हनुमंते नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको चैत्र पूर्णमासी का उपाय बता रहा हूँ। चैत्र पूर्णमासी को हनुमान जी का जन्म उत्सव मनाया जाता है। चैत्र पूर्णमासी को हनुमान जी का जन्म हुआ था। इस बार चैत्र पूर्णमासी पर महादुर्लभ योग बन रहा है, तो आपको हनुमान जी का उपाय करना है। इस दिन कौन कौन सी राशियाँ भाग्यशाली हैं उनकी जानकारी दूंगा और इस दिन क्या आपको खाना है वह आपको बताऊंगा। देखो, पुत्र की कामना है, धन की कामना है, या शत्रुओं से परेशान है, या कर्ज से परेशान है, तो आज के दिन आपको उपाय जरूर करने चाहिए। अगर आज के दिन आपने उपाय कर लिए तो आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। साल के कुछ ऐसे दिन होते हैं जो बहुत ही शुभ होते हैं। उनमें से एक दिन होता है हनुमान जी का जन्मोत्सव यानी चैत्र पूर्णमासी। पूर्णमासी जो होती है भगवान विष्णु की होती है, सत्यनारायण भगवान की होती है, और साथ ही पूर्णमासी के दिन ही हुआ था हनुमान जी का जन्म। तो इस दिन सबसे पहले आप सुबह सूर्यदेव को अर्घ देंगे स्नान करने के बाद में। फिर आपको बाजार से चार लड्डू लेकर के आने हैं, बूंदी वाले चार लड्डू लेकर के आने हैं। और आप चूरमा भी बना सकते हैं घर का। चार लड्डू लेके आए, ग्यारह लौंग आपको लेनी है, एक लड्डू में ग्यारह लौंग लगा देनी है। और सिंदूर लेकर के आना है, थोड़ा सा गाय का घी लेना है, गाय के घी का दीपक बना करके तैयार कर लेना है और एक कटोरी में गाय के घी और सिंदूर मिक्स कर लेना है। पूजा वाली दुकान से आप हनुमान जी वाला सिंदूर मांगेंगे तो हनुमान जी पर चढ़ाने वाला सिंदूर वो दे देंगे। उसके बाद में आपको एक लाल फूलों की माला भी ले लेनी है, केले का फल, नारियल, ये सामग्री आपको सारी चीज़ें ले लेनी है। और हनुमान जी के सामने जाना है, गुड़ चना भी ले लेंगे। सबसे पहले हनुमान जी को प्रणाम करेंगे और जो सिंदूर आप लेके गए हैं उस सिंदूर को मिक्स करके हनुमान जी का चोला चढ़ाना है। मंत्र बोलना है, ओम हनुमंते नमः, ओम हनुमंते नमः, इस प्रकार से एक सौ आठ बार बोल के चोला चढ़ा देना है। फिर हनुमान जी के सामने आपको हनुमान जी को जनेऊ चढ़ाना है, उनको आप कपड़ा पहनाएंगे। उसके बाद हनुमान जी के सामने लड्डू चढ़ा देने हैं। एक लड्डू में वो ग्यारह लौंग लगा के आपको चढ़ा देनी है। उसके बाद गुड़ चना चढ़ाएंगे, केले का फल, नारियल, लाल पुष्प, ये सारी चीज़ें चढ़ाएंगे। फिर हनुमान जी के सामने बैठ के हनुमान चालीसा का पाठ आपको करना है। हनुमान जी से पुत्र धन प्राप्ति के लिए प्रार्थना बोलनी है और हनुमान चालीसा का पाठ करके आरती करेंगे। फिर दो लड्डू वहीं छोड़ देंगे, नारियल ले लेना है, केले का फल ले लेना है। जिस लड्डू में आपने लौंग लगाई थी वो भी ले लेना है। और लौंग निकाल के पीस के रख लेंगे, किसी चीज़ में डाल के खा लेंगे चाय वगैरह में, और बाकी प्रसाद आपको खा लेना है। मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, मीन राशि इस दिन बेहद ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने। तो स्पेशल रूप से आपको ये उपाय करना है और प्रसाद आप जो लेके आए वो खाना है। और ये राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। तो बालाजी महाराज का ये उपाय आप जरूर करें। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम हनुमंते नमः।